हेलो बच्चों, welcome to this amazing platform of PhysicsWallah. This is Nancy Del and today we will discuss the fourth lecture of biotechnology and its application. Last lecture के अंदर हमने क्या किया था, एक बार हम क्विक रिकैप करते हैं। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने देखा था biotechnology की एप्लीकेशन मेडिसिन के फील्ड में, जिसके अंदर हमने पढ़ा था genetically engineered insulin. Eli Lilly एक अमेरिकन कंपनी थी जिसने 1983 के अंदर ह्यूमुलिन बनाया था, ठीक है, जिसको हमने जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बोला था। और हमने बात की थी जीन थेरेपी के बारे में कि जीन थेरेपी का मतलब है कोई भी फॉल्टी जीन है उसकी रिप्लेसमेंट कर देते हैं एक फंक्शनल हेल्दी जीन से, और इसी को हमने बोला था जीन थेरेपी। और एक एनसीईआरटी के अंदर एक आपका एग्जाम्पल दिया हुआ है एडीए डेफिशिएंसी का, ठीक है, वो हमने डिटेल के अंदर देखा था कि जो एडिनोसिन डीएमिनेज एक एंजाइम है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे इम्यून सिस्टम के इम्यून सिस्टम की डेवलपमेंट के लिए। अगर एडीए एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी कि एडीए जो एंजाइम जो जीन कोड करता है एडीए एंजाइम को, अगर वो जीन अगर उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो एडीए एंजाइम नहीं बनेगा, और एडीए एंजाइम नहीं बनेगा तो इसका मतलब है हमारा इम्यून सिस्टम वो क्या हो गया, सप्रेस हो गया था। तो किस तरीके से हमने इस प्रॉब्लम को ओवरकम किया था, बाय यूजिंग जीन थेरेपी। आज का जो लेक्चर होने वाला है, आज के लेक्चर के अंदर हमने देखे हम देखेंगे biotechnology की एप्लीकेशन किसकी फील्ड के अंदर, molecular diagnosis की फील्ड के अंदर, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हम क्या क्या <clears throat> क्या हो गया, अटक गया, अटक, बंद कर दो एक बार इसको, <coughs> मेरा ध्यान उधर ही था। हेलो बच्चों, welcome to this amazing platform of PhysicsWallah. This is Nancy Della and today we will discuss the fourth lecture of biotechnology and its application. Last lecture के अंदर हमने क्या किया था, एक बार हम क्विक रिकैप करते हैं। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने देखा था biotechnology की एप्लीकेशंस मेडिसिन के फील्ड के अंदर, और हमने दो एग्जाम्पल पढ़े थे। पहला एग्जाम्पल था जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन और दूसरा एग्जाम्पल पढ़ा था हमने जीन थेरेपी का, ठीक है। तो जब हम जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन की बात करते हैं तो हमने देखा था कि किस तरीके से पहले के टाइम पे स्लोटर कैटल एंड पिग से इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट किया जाता था और जो भी डायबिटिक पेशेंट है उनको दिया जाता था। लेकिन अगर हम ये जो जीन जो इंसुलिन अगर हम दूसरे नॉन ह्यूमन सोर्स से ले रहे थे तो बहुत सारे पेशेंट के अंदर एलर्जिक रिएक्शंस देखी गई। तो इस चीज़ को ओवरकम किया था by using recombinant DNA technology. और सबसे पहले किसने किया था, इलाई लिली, एक अमेरिकन कंपनी का नाम है, ईयर आपने याद रखना है दैट इज 1983, है ना। और हमने दूसरा एग्जाम्पल पढ़ा था जीन थेरेपी के बारे में, यानी कि जीन थेरेपी का मतलब है कि अगर कोई भी फॉल्टी जीन है, ठीक है, उसकी रिप्लेसमेंट कर देते हैं एक फंक्शनल हेल्दी जीन से, और इसी को हमने बोला था जीन थेरेपी। ऑलराइट, और एक एनसीईआरटी के अंदर एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल दिया हुआ है, यानी कि NCERT के अंदर एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक फोर ईयर ओल्ड गर्ल 1990, यहाँ पर भी ईयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको डेफिशिएंसी थी एडीए एंजाइम की, ठीक है। एडीए एंजाइम हमारी आ, मतलब हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? एडीए एंजाइम हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एडीए एंजाइम हमारे इम्यून सिस्टम की डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर एडीए जीन नहीं होगा तो एडीए एंजाइम नहीं बनेगा, एडीए एंजाइम नहीं बनेगा तो इसका मतलब हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो <coughs> सप्रेस हो जाएगा, ठीक है। तो किस तरीके से हमने जीन थेरेपी का यूज़ करके इस प्रॉब्लम को ओवरकम किया था, बहुत सारे तरीके हैं, enzyme replacement therapy, enzyme replacement therapy और इसके अंदर बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन, लेकिन ये दोनों के दोनों परमानेंट क्योर नहीं थे, ठीक है। फिर हमने जेनेटिक रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जिसके अंदर जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट बनाई और जो कि पेशेंट को दी गई, लेकिन ये भी परमानेंट क्योर नहीं था। क्यों? क्योंकि जो लिम्फोसाइट का लाइफ स्पेन क्या होता है, लिमिटेड होता है, ठीक है। तो रेगुलर फ्यूजन की रिक्वायरमेंट थी पेशेंट के अंदर होती है और इस डिजीज़ को क्योर तभी कर सकते हैं अगर ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर परफॉर्म किया जाए। तो ये हमने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जो आप ये कह सकते हो कि biotechnology and its application chapter का जो बेस है, ऐसा लगता है ना कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चन आ ही सकता है, वो आपका है biotechnology की एप्लीकेशन। एक तो insect resistant plant, pest resistant plant और आपका gene therapy and genetically engineered insulin, ठीक है। ये तो चार टॉपिक आपको आने ही आने चाहिए। आज जो हम करेंगे वो करेंगे biotechnology की एप्लीकेशन किसकी फील्ड के अंदर, molecular diagnosis की फील्ड के अंदर, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना लेक्चर। और आज के लेक्चर के अंदर क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व होंगी, आज के लेक्चर के अंदर चीज़ें इन्वॉल्व होंगी, एक तो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन और auto radiography and ELISA, all right. और पीसीआर के बारे में आप बहुत अच्छे से पढ़ चुके हो, लेकिन हम किस तरीके से यहाँ पर पीसीआर पढ़ेंगे molecular diagnosis के अंदर वो हम देखेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं, चलो शुरू करते हैं अपना लेक्चर लेके प्रभु का नाम। और आप जल्दी से हेडिंग बनाइए और हेडिंग के अंदर डालिए biotechnology एप्लीकेशन किसके अंदर, in the field of molecular diagnosis, ठीक है। फिर हम अपना लेक्चर शुरू करेंगे biotechnology application, biotechnology application in field of molecular diagnosis. Molecular diagnosis की फील्ड के अंदर हम बात करेंगे biotechnology की एप्लीकेशन की, ठीक है। आप देखिए शुरू करते हैं हम अपना लेक्चर। देखो ये तो अच्छी बात है अगर हमें कोई डिजीज़ बहुत पहले पता चल जाती है, ठीक है, तो यानी कि कोई भी डिजीज़ का अर्ली ट्रीटमेंट कब पॉसिबल है, जब उसकी डायग्नोसिस बहुत अर्ली स्टेज पे हो जाए, तभी हम पेशेंट को ट्रीटमेंट कर सकते हैं, पेशेंट को हम ट्रीटमेंट दे सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी डिजीज ट्रीट करने के लिए सबसे पहले तो उसका अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल है, ठीक है, अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे अगर मैं बात करूँ पहले के टाइम पे जिसको हम कन्वेंशनल मेथड बोलते हैं, या फिर अगर मैं बात करूँ ट्रेडिशनल मेथड या फिर ओल्ड मेथड ऑफ डायग्नोसिस, उस केस के अंदर क्या होता था बच्चे, तो पहले तो जो कोई भी जो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, कोई भी बैक्टीरिया है, कोई भी वायरस है, बॉडी के ऊपर अटैक करता है, ठीक है, फिर कुछ ही दिन के अंदर, कुछ दिन के अंदर उसके सिम्टम्स आना शुरू होते हैं, ठीक है। अब सिम्टम्स आएंगे, ठीक है, अगर कोई भी पर्सन है, जस्ट सपोज उसको कोई डिजीज हुई है, तो जब कैसे पता चलता था पहले के टाइम पे, जब सिम्टम्स आ जाते हैं, ठीक है। अब सिम्टम्स आने के बाद urine analysis, stool analysis, blood sample analysis, serum analysis किया जाता, ठीक है। यानी कि सिम्टम्स आए, सिम्टम्स आने के बाद चेक किया गया कि कोई डिजीज सस्पेक्टेड तो नहीं है। तो इस आ, अगर कोई डिजीज होती है तो इसका मतलब क्या है, जब सिम्टम्स आए तभी तो हमने चेक किया है, तो इसका मतलब क्या है कि पैथोजन के अमाउंट यानी कि डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म की जो अमाउंट है वो बॉडी के अंदर तो बहुत ज़्यादा नंबर के अंदर बढ़ गई है। तो जो ओल्ड जो टेक्नोलॉजी थी जिसकी मदद से हम डायग्नोसिस करते थे, ओल्ड मेथड आप बोल सकते हो, कन्वेंशनल मेथड बोल सकते हो या फिर ट्रेडिशनल मेथड बोलते हो, जिसके अंदर serum analysis, stool analysis, urine analysis, serum analysis आए जाते, सीरम एनालिसिस के थ्रू ओल्ड मेथड है, होता है ये, ठीक है। अब देखो यानी कि एक तो यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट क्या हो गया कि पहले तो सिम्टम्स आए, सिम्टम्स आए हैं उसके बाद ही चेक किया है, तब तक पैथोजन के अमाउंट बॉडी के अंदर ज़्यादा हो गई है, ठीक है। तो ये एक अच्छा तरीका नहीं है। अब एक न्यू मेथड क्या है, न्यू मेथड डायग्नोसिस का क्या होता है कि यार मतलब बहुत सिम्टम्स का हम वेट ही नहीं करते हैं, ठीक है। इस केस के अंदर क्या होगा, जो न्यू मेथड है जिसका आपने आ, मतलब मैंने पहली स्लाइड के अंदर नाम लिखवाए हैं, जैसे कि पीसीआर हो गया, अलाइजा हो गया, ऑटो रोडी ऑटो रेडियोग्राफी हो गया। तो इस केस के अंदर क्या होता है बच्चे, यहाँ पर हम सिम्टम्स आने का वेट ही नहीं करते, यानी कि चाहे बहुत कम अमाउंट के अंदर अगर वो बैक्टीरिया या फिर वायरस प्रेजेंट होगा बॉडी के अंदर, तो हम उसका बहुत अर्ली डायग्नोसिस कर लेते हैं, ठीक है। अब अर्ली डायग्नोसिस कर लेंगे तो इसका मतलब क्या है, ट्रीटमेंट भी पॉसिबल होगा। तो कन्वेंशनल मेथड की एक लिमिटेशन थी कि पहले सिम्टम्स आने के बाद ही हम चेक कर पाते थे कि डिजीज हुई है या नहीं, लेकिन मॉडर्न मेथड के अंदर क्या हो गया है, मॉडर्न मेथड के अंदर अगर बहुत अमाउंट बहुत कम है, ठीक है, तो पैथोजन का अमाउंट बहुत कम है, तो हम सिम्टम्स आने का वेट ही नहीं करते हैं बच्चे, पहले ही डायग्नोसिस हो जाती है।
पहले ही डायग्नोसिस हम कर लेते हैं, ठीक है। तो ये था, पहले मैं बात करूँ biotechnology application in in the field of molecular diagnosis. तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कन्वेंशनल मेथड की मैं बात करती हूँ, ठीक है, किसकी बात बारे में मैं बात करती हूँ, कन्वेंशनल मेथड की मैं बा, बारे में बात करती हूँ। इसको ओल्ड मेथड भी बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर इसको ट्रेडिशनल मेथड भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम ट्रेडिशनल सॉरी बच्चे, अभी तक फुली रिकवरी नहीं हुई है, ठीक है। कन्वेंशनल मेथड, ओल्ड मेथड या फिर ट्रेडिशनल मेथड हम इसको बोलते हैं, ठीक है। और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं बच्चे, इसके अंदर आती है जैसे कि सीरम एनालिसिस हो गया, ठीक है, सीरम एनालिसिस हो गया, सीरम एनालिसिस हो गया, या फिर ब्लड सैंपल एनालिसिस हो गया, ब्लड सैंपल एनालिसिस हो गया, या फिर यूरिन एनालिसिस हो गया, ठीक है, यूरिन एनालिसिस हो गया, और या फिर मैं बात करूँ तो यहाँ पर स्टूल एनालिसिस हो गया, ठीक है। तो ये मेथड्स हैं, और यहाँ पर हम साथ के साथ इसका लिमिटेशन भी लिख लेते हैं। हम क्या लिख लेते हैं, लिमिटेशन भी यहाँ पर हम लिख लेते हैं। लिमिटेशन क्या होगी बच्चे, लिमिटेशन में क्या लिखना होगा कि मतलब हमें सिम्टम्स का वेट करना पड़ता है, ठीक है। अब बिना सिम्टम्स तो हम पहले ज़माने में ये तो नहीं बोल सकते थे कि अच्छा क्या पता ये डिजीज़ हो सकती है, ऐसा तो नहीं करते थे ना। पहले सिम्टम्स का, आ, आ, सिम्टम्स आने का वेट करो, सिम्टम्स आ गया है तो उसके बाद डिजीज़ का चेक करो कि यार डिजीज़ सस्पेक्टेड है या नहीं है, कौन सी डिजीज़ है। तब तक तो नंबर उस पैथोजन का जिसने सारा का सारा गदर मचाया है उसका नंबर तो, उसकी कंसंट्रेशन तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं लिमिटेशन की बात करूँ तो लिमिटेशन में आप क्या लिखोगे, infection by, infection by pathogen is suspected after after symptoms produced, ठीक है, and by this time, and by this time concentration of, by this time concentration of पैथोजन, ठीक है, या फिर यहाँ पे आप लिख सकते हो बैक्टीरिया या फिर वायरस, बैक्टीरिया या फिर virus increased in, increase in body of patient, ठीक है, increase in body of patient. तो ये था कन्वेंशनल मेथड। कन्वेंशनल मेथड मतलब आपको समझ में आ गया कि पहले इस तरीके से पता किया जाता था जब तक तो सिम्टम्स आ चुका होता है बॉडी के अंदर, ठीक है। लेकिन हम अब हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी आपको पता ही है इतना बूम कर गई है, ठीक है, इतनी एडवांस हो गई है। अब क्या करते हैं, हम पढ़ेंगे मॉडर्न मेथड की के बारे में, ठीक है। किसके बारे में पढ़ेंगे हम? मॉडर्न मेथड के बारे में पढ़ेंगे। अब मॉडर्न मेथड के अंदर क्या होता है बच्चे, मॉडर्न मेथड अब सिम्टम्स आने का वेट नहीं करता मॉडर्न मेथड, ठीक है। इसके अंदर हम कौन-कौन सी टेक्निक पढ़ेंगे, एक तो पढ़ेंगे हम पीसीआर के बारे में, दूसरी हम पढ़ेंगे ऑटो रेडियोग्राफी के बारे में, और जो तीसरी हम पढ़ेंगे ये पढ़ेंगे हम एलाइजा के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे हम? एलाइजा के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पीसीआर की, जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है। पीसीआर आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, पीसीआर को बहुत ज़्यादा अच्छे से डिटेल में। कौन से चैप्टर के अंदर कुछ पता है? कौन से चैप्टर के अंदर आपने पीसीआर पढ़ा है? पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, कौन से चैप्टर के अंदर पढ़ा है? इससे पहले वाले चैप्टर के अंदर तो पढ़ा है, biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस के अंदर। पीसीआर के ऊपर एक सेपरेट लेक्चर बनाया है मैंने, ठीक है। जिसको कोई डाउट है तो प्लीज़ वहाँ जाके देखिए। यहाँ पर मैं बहुत शॉर्ट के अंदर बताऊंगी क्योंकि हम उसको डिटेल में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो पीसीआर की फुल फॉर्म लिखते हैं हम सबसे पहले। पीसीआर का मतलब है बच्चे पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। पीसीआर का मतलब क्या है? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ठीक है। पीसीआर के बच्चे तीन स्टेप होते हैं, ठीक है। It has three steps, it has three steps, तीन स्टेप्स होते हैं बच्चे पीसीआर के। नंबर फर्स्ट जो स्टेप होता है उसको हमने क्या बोला था? डीनेचुरेशन। ये जो डीनेचुरेशन है वो 95 डिग्री सेल्सियस के ऊपर होता है। जैसे कि अगर जब मैं बात करूँ, ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, ठीक है, ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए था, ऑल राइट। ये फाइव प्राइम एंड, ये थ्री प्राइम एंड, ये थ्री प्राइम एंड और ये फाइव प्राइम एंड। जब इसको 95 डिग्री सेल्सियस के ऊपर ट्रीट कराया तो इसके बीच के जो हाइड्रोजन बॉन्ड थी वो क्या हो गई, ब्रेक हो गई, और ये क्या बन गया आपका, सिंगल स्ट्रैंड बन गया, ठीक है। ये five prime to three prime और ये क्या बन गया बच्चे आपका, थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम। ये दोनों जो सेपरेट हो गए हैं, जब हमने टेम्परेचर बहुत ज़्यादा दिया, ठीक है। Breakage of hydrogen bond, breakage of hydrogen bond, ठीक है। तो पहला स्टेप था। दूसरा जो स्टेप पढ़ा था हमने, दूसरा स्टेप कौन सा पढ़ा था? दूसरा स्टेप, दूसरा स्टेप पढ़ा था हमने एनिलिंग, ठीक है। एनिलिंग के अंदर हमने क्या पढ़ा था, और इसका जो टेम्परेचर है वो था 50 से लेके 65 डिग्री सेल्सियस। एनिलिंग के केस के अंदर क्या पढ़ा था बच्चे? एनिलिंग के अंदर मतलब थ्री प्राइम एंड के ऊपर क्या ऐड करता है, क्या ऐड करते हैं हम? प्राइमर, ठीक है। क्या ऐड करते हैं बच्चे? प्राइमर। जैसे ये five prime to three prime end था और ये था three prime to five prime end, और यहाँ पर प्राइमर ऐड करते थे, ठीक है। क्या ऐड करते थे बच्चे? यहाँ पर थ्री प्राइम एंड के ऊपर प्राइमर ऐड करते, ऐड करते थे, यहाँ पर भी प्राइमर ऐड करते थे, ठीक है। ये था आपका दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप क्या था? तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप था बच्चे एक्सटेंशन, ठीक है। एक्सटेंशन आप बोलिए या फिर आप इसको इलोंगेशन बोलिए। और ये जो स्टेप था ये किस टेम्परेचर पे होता था? 72 डिग्री सेल्सियस। अब देखो इतना बड़ा जो, अब हमें दूसरा स्ट्रैंड चाहिए, ठीक है, यानी कि हम चाहिए कि, हमें चाहिए कि अब ये जो स्ट्रैंड है अपना अपना एक अलग अलग कॉपी बना ले, यानी कि अब न्यूक्लियोटाइड ऐड करानी पड़ेंगी। अब आप ये सोचोगे कि मैम 72 डिग्री सेल्सियस पे तो नॉर्मल एंजाइम तो सस्टेन नहीं हो पाते, तो हमने एक ऐसा बैक्टीरिया लिया था जो हॉट स्प्रिंग के अंदर रहता था। अगर वहाँ पे हॉट स्प्रिंग के अंदर वो बैक्टीरिया मिलेगा, उस बैक्टीरिया का नाम था थर्मस एक्वेटिकस। कुछ याद आया? थर्मस एक्वेटिकस। और उसके अंदर जो मिलने वाला जो पॉलीमरेज था उसको हमने क्या बोला था? टैक डीएनए पॉलीमरेज। अब ये जो टैक डीएनए पॉलीमरेज है ये क्या करेगा? न्यूक्लियोटाइड ऐड करेगा, ठीक है। और ये आ, जो टैक डीएनए पॉलीमरेज है हम ये ऐसे बैक्टीरिया से आइसोलेट कर रहे हैं जो बैक्टीरिया हॉट वाटर स्प्रिंग के अंदर आराम से सस्टेन कर सकता है, तो इसका मतलब वो एंजाइम भी इतने हाई टेम्परेचर के ऊपर सस्टेन कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इलोंगेशन के अंदर यहाँ पर सेकंड जो स्टेप था, जो सेकंड स्टेप था बच्चे मैंने बहुत डिटेल के अंदर कराया है, ऐसा मत सोचना कि ये मैं बहुत जल्दी जल्दी करा रही हूँ ये, ठीक है। ये मतलब एनिलिंग के ऊपर प्राइमर का रोल रहता है, एक्सटेंशन के ऊपर किस एंजाइम का रोल रहता है बच्चे स्टेप के अंदर? टैक डीएनए पॉलीमरेज का, जो कि न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करेगा, जो कि क्या करेगा? ऐड न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करेगा। और ये ऐसे न्यूक्लियोटाइड्स ऐड कर देगा बच्चे, और ये क्या कर देगा? न्यूक्लियोटाइड्स ऐड कर देगा, और हमें क्या मिल जाएगा? एक कॉपी मिल जाएगी, ये five prime to three prime, और ये हो गया बच्चे three prime to five prime, और ये five prime to three prime, ठीक है। इसी तरीके से क्या होगा बच्चे, इसी तरीके से हमें कॉपीज मिल जाएंगी, यानी कि पहले सिंगल डीएनए का स्ट्रैंड था, ठीक है, और हमें क्या मिल गए? दो स्ट्रैंड मिल गए। अब आपको याद है अगर हम इस साइकिल को <clears throat> पॉलीमरेज चेन रिएक्शन को बहुत टाइम के लिए अगर हम रन करते हैं तो हमें बिलियन ऑफ कॉपीज मिल जाती हैं, ठीक है।
<coughs> अब, अब पीसीआर जो टेक्निक है, ठीक है, पीसीआर टेक्निक की मदद से हम इसको molecular diagnosis के अंदर हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जैसे सपोज कोई भी बैक्टीरिया है या फिर कोई भी पैथोजन है, उसका इन्फेक्शन हो गया है, तो अगर हम उसका जेनेटिक मटेरियल, अब उसके नंबर तो बहुत कम है, ठीक है, अब उसका हम जेनेटिक मटेरियल अगर हम एम्पलीफाई कर ले with the help of PCR technique, तो हम ये पता लगा सकते हैं कि जो, अ, बॉडी के अंदर इन्फेक्शन है या नहीं है। और आपको ने ये ध्यान में रखना है कि नंबर बहुत कम होता है तो इसका मतलब क्या है, सिम्टम्स बॉडी के अंदर नहीं आएंगे। तो इसका मतलब क्या होगा, अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल हो गया with the help of polymerase chain reaction. क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? मैंने ये पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन आपको बहुत अच्छे से डिटेल के अंदर पढ़ाई हुई है। ये मैंने एक बहुत छोटा सा, अ, आप ये बोल सकते हो रिवाइज, अ, रिवीजन कराया है कि तीन स्टेप होते हैं, डीनेचुरेशन, एनिलिंग और एक्सटेंशन। डीनेचुरेशन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है जिसकी वजह से डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है <coughs> जिसकी वजह से जो डबल स्ट्रैंडेड जो डीएनए है वो उसके बीच की हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाती है और ये सिंगल स्ट्रैंडेड बन जाते हैं। सेकेंड जो स्टेप था उसको मैं, उसको हम बोलते हैं एनिलिंग। एनिलिंग के अंदर प्राइमर न्यूक्लियो, अ, एनिलिंग क्या करेगा, एनिलिंग के अंदर जो प्राइमर है, जो केमिकली सिंथेसाइज ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स होती हैं, वो एक्ट करेगा थ्री प्राइम एंड के ऊपर। एक्सटेंशन या फिर इलोंगेशन के अंदर क्या होगा बच्चे, Taq DNA polymerase nucleotide add करेगा और इसी तरीके से हमें क्या मिल जाएंगे, इसी तरीके से हमें कॉपीज मिल जाएंगे, ठीक है। अगर हम इसको थर्टी मिनट्स के अंदर, अ, थर्टी मिनट के लिए रन करें इस साइकिल को, तो इसका मतलब क्या है, वो बिलियन ऑफ कॉपीज हमें मिल देंगी, ठीक है। कितनी मिलेंगी, बिलियन ऑफ कॉपीज। तो इसके अंदर हमने इसको किस तरीके से molecular diagnosis के अंदर यूज किया वो हम देखते हैं कि इन दिस टेक्निक, इन दिस, इस टेक्निक के अंदर क्या हुआ बच्चे, इन दिस टेक्निक हम ये बात करते हैं, इन दिस टेक्निक पैथोजन, ठीक है, पैथोजन के अंदर बच्चे बैक्टीरिया वायरस जो भी है, bacteria virus can be suspected, can be identified लिख सकते हैं हम, can be identified by multiplication, by amplification, by amplification of their genetic material. Genetic material का genetic material, ठीक है। In this technique pathogen, bacteria और virus can be identified by amplification of genetic material. और इसके अंदर क्या है कि अभी भी सिम्टम्स नहीं आए हैं, ठीक है, without appearance of, without appearance of any symptoms, ठीक है, कोई भी सिम्टम्स अभी बॉडी के अंदर नहीं आए हैं, ठीक है। अब देखो इसकी अगर मैं बात करूं इसके बारे में, इसके मैं एप्लीकेशन के बारे में बात करती हूँ, ठीक है। एप्लीकेशन, एप्लीकेशन ऑफ पीसीआर, आपसे पूछ सकते हैं कि पीसीआर क्या है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, और पीसीआर के बारे में आपसे पूछ सकते हैं कि इसकी एप्लीकेशन क्या है। तो it helps in identification of genetic disorder, helps in identification of genetic disorder. कोई भी बॉडी के अंदर अगर जेनेटिक डिसऑर्डर है उसको आइडेंटिफाई करने में हेल्प करती है PCR. Helps in detection of HIV and helps in detection of mutation, helps in detection of mutation in cancer patient, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और किस तरीके से हम इस इन, अ, एप्लीकेशन को हम अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जैन कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर हो गया या फिर एच आई वी, अ, के डिटेक्शन में, या फिर helps in detection of mutation in cancer patient. मतलब क्या है, हम सेम करेंगे कि जो जेनेटिक मटेरियल है, जो भी डिजीज कॉज हुई है या फिर जीन म्यूटेशन के अंदर, तो हम उसको एम्पलीफाई कर लेते हैं, ठीक है, जेनेटिक मटेरियल को, या फिर ऐसी कोई भी डिजीज कॉज हुई है या जो कि किसी पैथोजन ने की है, तो उसको हम, अ, उसको हमें पता लगाना है कि वो किस तरीके से हुई है, तो हम क्या करेंगे, उसका जेनेटिक मटेरियल को हम एम्पलीफाई कर लेंगे, ठीक है, उसके जेनेटिक मटेरियल को हम एम्पलीफाई कर लेंगे। तो ये थी आपकी पहली टेक्निक जिसको हमने बोला है पीसीआर, यानी कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, जिसको हमने बोला है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ठीक है। तो जल्दी से इसको नोट कीजिए। फिर हम बात करते हैं किसके बारे में, फिर हम बात करते हैं सेकंड टेक्निक के बारे में, और जिसको हमने बोला है ऑटो रेडियोग्राफी, ठीक है, ऑटो रेडियोग्राफी।
ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर हम क्या करते हैं, ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर हम एक प्रोब यूज करते हैं, ठीक है। सेकंड टेक्निक लिखिए आप, सेकंड टेक्निक, जो सेकंड टेक्निक है दैट इज ऑटो रेडियोग्राफी। देखो ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर क्या होगा, ये भी बहुत सिंपल सी टेक्निक है। जस्ट सपोज ये क्लोनिंग, ये क्लोन सेल्स है, ठीक है। जस्ट सपोज ये एक पेट्री डिश है, ठीक है, और इसके अंदर बहुत सारी क्या है, सेल्स है, ठीक है, या फिर आप जेनेटिक मटेरियल बोल लीजिए, बोल लीजिए, या फिर यहाँ पर सेल्स बोल लीजिए, ठीक है। अब हम ऑटो रेडियोग्राफी का किस तरीके से हम यूज़ करते हैं, अब ये हम देखते हैं। देखो अगर कोई भी, अगर जस्ट सपोज ट्यूबरक्लोसिस किसी के अंदर टीबी सस्पेक्टेड है, ठीक है, टीबी सस्पेक्टेड है तो टीबी का बैक्टीरिया होगा, ठीक है। अब हर एक का जेनेटिक मटेरियल तो आपका, आपको पता है कि यूनिक है। अब उसके जेनेटिक मटेरियल के अगेंस्ट हमने केमिकली क्या सिंथेसाइज कर लिया, लैब के अंदर क्या सिंथेसाइज कर लिया, कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस हमने क्या कर ली, सिंथेसाइज कर ली, और उसके साथ क्या अटैच कर दिया, एक प्रोब अटैच कर दिया, सॉरी एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल हमने अटैच कर दिया, ठीक है, या फिर कोई भी फ्लोरेसेंट मार्कर हमने अटैच कर दिया। तो इसका मतलब क्या है, अब हम उसको आ, क्या बोलते हैं, प्रोब बोलते हैं। प्रोब का मतलब है सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या फिर RNA which is attached with a radioactive molecule और फ्लोरोसेंट मार्कर, ठीक है। ये हमने केमिकली सिंथेसाइज कर लिया है, हमें सस्पेक्ट है, ठीक है, हमें अभी डिजीज कंफर्मेशन करनी है, अभी सस्पेक्टेड है। सस्पेक्टेड क्या है कि ट्यूबरक्लोसिस है, यानी कि बैक्टीरिया बॉडी के अंदर एंटर कर गया है, उसके खिलाफ हमने पहले से ही बाहर लैब के अंदर कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस तैयार कर ली, ठीक है, और उसके साथ एक radioactive molecule generally phosphorus 32 हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसका यूज़ क्या है बच्चे, जब इसके ऊपर एक्सरे गिरेंगी तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप का कलर दे देगा, जिसकी वजह से हमें पता चलेगा कि हाँ भाई कॉम्प्लीमेंट्री। अब देखो, अभी सुनो, अभी इतनी बात ध्यान से सुनो, ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर क्या होगा, हम प्रोब का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये डीएनए भी हो सकता है, ये आरएनए भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि हम डिजीज किसके अगेंस्ट हम सस्पेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। जो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म है वो बैक्टीरिया है या फिर डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म कोई वायरस है, और हमने उसके साथ क्या अटैच कर दिया, एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल, ठीक है। अब हमने केमिकली सिंथेसाइज कर लिया है कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस उस बैक्टीरिया के जेनेटिक मटेरियल के अगेंस्ट, ठीक है। अब जब इसको हम हाइब्रिडाइज कराएंगे, ठीक है, जब हम इसको हाइब्रिडाइज कराएंगे तो <coughs> मेरी बात ध्यान से सुनो, कॉम्प्लीमेंट अगर इन्फेक्शन है तो इसका मतलब क्या है कि ये जो हमने कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस तैयार किया था ये क्या कर लेगा बच्चे, हाइब्रिडाइज कर लेगा। ये क्या कर लेगा, हाइब्रिडाइज कर लेगा। अगर हाइब्रिडाइज कर लिया तो इसका मतलब क्या है, अगर हम इसको एक्सरे की आ, मदद से हम चेक करेंगे तो ये डिफरेंट ये कलर शो करेगा, ठीक है। जैसे कि आपने देखा ही होगा एक्सरेज के अंदर आ, किसी बोन का एक्सरेज, ठीक है, आपने बहुत सारे एक्सरेज देखे होंगे।
तो यही मेन काम है कि इसका रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल को अटैच करने का, ठीक है। कोई भी फ्लोरेसेंट मार्कर भी हो सकता है जो कि हमें कलर दे दे और हमें ये पता चले कि हाँ हाइब्रिडाइजेशन हो चुकी है। तो इसका मतलब क्या है, हाइब्रिडाइजेशन तो तभी पॉसिबल होगी ना तब इस जो हमने सिंथेसाइज किया है सीक्वेंस उसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस यहाँ पे मिलेगी, क्लोनिंग सेल्स के अंदर मिलेगी। मेरी बात समझ में आई? तो सिंपल सी बात है, ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर क्या करते हैं हम, एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए लेते हैं, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए लेते हैं या फिर आरएनए लेते हैं, labelled with labelled with radioactive molecule, labelled with radioactive molecule, यानी कि हम मेनली फॉस्फोरस थर्टी टू ही लेते हैं, ठीक है, या फिर फ्लोरिसेंट मार्कर, ठीक है। Single stranded DNA RNA labelled with radioactive molecule fluorescent marker marker allowed allow to hybridize allow to hybridize with complementary sequence, जो भी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस है इन क्लोन सेल्स, ठीक है, and it is followed by फिर फिर ये क्या होगा बच्चे लास्ट में, it is followed by auto radiography, यानी कि हम एक्सरेज का हम यहाँ पे फिर यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे फिर हम देखने के लिए एक्सरेज का हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक है। जस्ट सपोज हमने एक ही कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बना ली है, ठीक है, ये कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस में बना ली है और इसके साथ हमने क्या अटैच कर दिया है, इसके साथ हमने एक फ्लोरिसेंट मार्कर या फिर कोई भी रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल हमने अटैच कर दिया है, ठीक है। अब इसके पास जो भी बैक्टीरिया जो इन्फेक्शन कॉज करेगा इसकी भी कोई ना कोई सीक्वेंस होगी, ठीक है, इसकी भी क्या होगी बच्चे, सीक्वेंस होगी। ऑलराइट, जस्ट सपोज ये क्या है, इसकी सीक्वेंस है, ठीक है। अब इसके पास जब हम इसको इसके साथ अलाउ करेंगे हाइब्रिडाइज करवाने के लिए, तो ये क्या करेगा बच्चे, इसकी कॉम्प्लीमेंट्री है तो इसके साथ ये क्या कर जाएगा, हाइब्रिडाइज कर जाएगा। क्या कर जाएगा इसके साथ, ये हाइब्रिडाइज कर जाएगा। और हमें पता है हाइब्रिडाइज तो तभी करेगा ना तब इसके इसके कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस ये ढूंढ लेगा, ये कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस क्या कर लेगा बच्चे, ढूंढ लेगा, ठीक है। तो जो single stranded DNA labelled with radioactive molecule है, और इसको हम क्या बोलते हैं बच्चे, इसने को जो ये जो मैंने डेफिनेशन लिखवाई है आपको, और ये क्या होगी बच्चे, इसको ही हम क्या बोलते हैं, प्रोब। इसको ही हम क्या बोलते हैं बच्चे, प्रोब बोलते हैं। मेरी बात समझ में आई? मेरी बात समझ में आई किस तरीके से हम रेडियो ऑटो रेडियोग्राफी का हम यूज़ करते हैं। ऑल राइट, क्लियर है? जल जब तक आप लिखिए, थोड़ा सा पानी पिया जाए और <coughs> फिर हम लिखेंगे, फिर हम करेंगे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेक्निक, दैट इज सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेक्निक हम यूज़ करेंगे दैट इज एलाइजा। ठीक है, थर्ड जो इंपॉर्टेंट जो टेक्निक है ये अब हम देखेंगे एलाइजा। एलाइजा की तो सबसे पहले आप फुल फॉर्म ही नोट कर लीजिए। ठीक है, एक तो फुल फॉर्म आनी चाहिए आपको और इस आपको आनी चाहिए क्या, एक तो फुल फॉर्म आनी चाहिए enzyme linked, enzyme linked immunosorbent assay. ठीक है, and it is screening test for HIV. ये स्क्रीनिंग टेस्ट है, screening test for HIV. HIV का स्क्रीनिंग टेस्ट है और इसका प्रिंसिपल याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। जो प्रिंसिपल है उसका प्रिंसिपल क्या होगा, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। प्रिंसिपल क्या होगा, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। ठीक है, क्या प्रिंसिपल होगा बच्चे इसका, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। ठीक है, क्लियर है। अब देखो जो एलाइजा है ना तीन टाइप की होती है, डायरेक्ट एलाइजा, इनडायरेक्ट एलाइजा और सैंडविच एलाइजा, है ना। काम सबका एक ही है। काम क्या करेंगे हम, चेक करेंगे कि <clears throat> स्क्रीनिंग टेस्ट है किसका, ये एचआईवी का। प्रिंसिपल याद रखना एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। प्रिंसिपल क्या है बच्चे इसका, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन इसका प्रिंसिपल है। ऑलराइट, देखो पहले मैं बात कर लेती हूँ टाइप्स की। ठीक है, टाइप्स ऑफ एलाइजा। आप ये सोचोगे कि मैम आप एलाइजा इतना डिटेल में क्यों पढ़ा रहे हो, बच्चे एक ही प्रिंसिपल है, काम एक ही करते हैं। ठीक है, काम एक ही होता है तीनों के अंदर, लेकिन फिर भी एक बार जब आप कर ही रहे हो तो ढंग से कर लो। टाइप्स क्या होते हैं बच्चे इसके, तीन टाइप है। ठीक है, direct ELISA, direct ELISA, indirect ELISA और सैंडविच एलाइजा। ठीक है, सैंडविच का मतलब क्या है, दो जैसे ब्रेड लिया, ब्रेड के अंदर आप जैसे भी वेजिटेबल्स वगैरह भरते हो, ठीक है, सैंडविच एलाइजा। अब हम एक एक करके समझेंगे कि इन तीनों का काम क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं हम डायरेक्ट एलाइजा के बारे में। ठीक है, डायरेक्ट एलाइजा, यहाँ पे एक लाइन और लिख लीजिए कि it is done by using microtitre plate. It is done by using एक प्लेट होती है बच्चे, माइक्रोटीटर प्लेट, और जिसके अंदर मतलब वेल्स होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर क्या होते हैं, वेल्स होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसकी डायरेक्ट एलाइजा की, किसके बारे में बात करते हैं, डायरेक्ट एलाइजा के बारे में, ठीक है। एक्चुअली सबसे पहली टाइप यही है। डायरेक्ट एलाइजा के अंदर क्या होगा, देखो डायरेक्ट एलाइजा के अंदर क्या होगा कि वेल कुछ इस तरीके के होते हैं, जो माइक्रोटीटर जो प्लेट होती है ना बच्चे, वो वेल कुछ इस तरीके के होंगे, लेकिन इसको समझाने के लिए मैं आपको इस तरीके का वेल दिखा रही हूँ, ठीक है। ये जस्ट सिर्फ समझाने के पर्पज से है, ठीक है। वैसे वेल अगर मैं बात करूँ तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैंने पेशेंट का क्या लिया, सीरम लिया, ठीक है। बहुत आसान सी टेक्निक है, आप सोचोगे कि मैम पता नहीं क्या पढ़ा रहे हो, ठीक है। पेशेंट, पेशेंट का क्या लिया आपने, सीरम लिया, जैसे कि ब्लड सैंपल लिया ना, जैसे कि आपने ब्लड सैंपल लिया, ब्लड सैंपल को सेंट्रीफ्यूज करा दिया, सेंट्रीफ्यूज कराओगे तो आरबीसी वगैरह तो नीचे बैठ जाएंगी सारी की सारी, ऊपर क्या बचेगा, सिर्फ ऊपर बचेगा सीरम, ठीक है। ऊपर क्या बचेगा बच्चे, सीरम, ठीक है। हम इस सीरम की बात कर रहे हैं, इस किसकी बात कर रहे हैं, हम इस सीरम की बात कर रहे हैं। अब ये जो सीरम है हम किसके अंदर डाल देते हैं, वेल के अंदर डाल देते हैं। अब सीरम होगा तो इसका मतलब क्या होगा, एंटीजन होगा। हम सस्पेक्ट ही कर रहे हैं ना, अगर एंटीजन हुआ तो ये जो एंटीजन है बच्चे यहाँ पर एड्जॉर्ब हो जाएगा। ये एंटीजन कहाँ पर एड्जॉर्ब हो जाएगा, इन वेल्स, यहाँ पर ये सरफेस के ऊपर एड्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना, हमने पेशेंट लिया, पेशेंट का सीरम लिया और सीरम को किसके अंदर डाल दिया, वेल के अंदर डाल दिया, ठीक है। अब बाहर से हम क्या लेके आए हैं, बाहर से हम क्या करेंगे, रेडीमेड एंटीबॉडी डालेंगे, ठीक है। क्या डालेंगे, रेडी, मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं बच्चे रेडीमेड एंटीबॉडीज, ठीक है, विथ एंजाइम, उनके साथ एक एंजाइम भी लिंक्ड रहता है, विद एंजाइम लिंक्ड, उस एंजाइम एक लिंक्ड रहता है। <coughs> और जनरली जो हम एंजाइम जो लिंक्ड रहता है बच्चे वो कौन सा होगा, एल्कलाइन फॉस्फेटेज। कौन सा एंजाइम होता है बच्चे, एल्कलाइन फॉस्फेटेज। ये किस तरीके का होता है ये हम देखेंगे। अभी तक क्या आपने ध्यान में रखना है, कुछ नहीं किया हमने, सीरम लिया, serum put into well, well के अंदर डाला, बाहर से रेडीमेड एंटीबॉडीज होती हैं, ठीक है, मार्केट के मार्केट के अंदर रेडीमेड एंटीबॉडीज अवेलेबल होती हैं, ठीक है। और ये जो जो रेडीमेड जो एंटीबॉडीज हैं बच्चे, इस एंटीजन के साथ क्या बना लेंगी, यहाँ पर बॉन्ड बना लेंगी, ठीक है। आपको पता ही है, हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, बॉन्ड के एंटीजन एंटीबॉडी यहाँ पर क्या हो जाएगी बच्चे, रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगी, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो जाएगी। और इस एंटीबॉडी के साथ क्या है, ये अटैच रेड कलर से मैंने क्या रिप्रेजेंट किया है बच्चे, ये एंजाइम रिप्रेजेंट किया है। क्या रिप्रेजेंट किया है, ये एंजाइम रिप्रेजेंट किया है, ठीक है।
अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब हम इस सैंपल को ना वॉश कर देते हैं, हल्का सा वॉश करेंगे। अगर हल्का सा वॉश करेंगे, अगर एंटीजन नहीं है तो ये सारा का सारा चीज़ धुल जाएगी। धुल जाएगी क्यों? क्योंकि एंटीजन और एंटीबॉडी की रिएक्शन ही नहीं है। और ये रिएक्शन अगर एंटीबॉडी, अगर एंटीजन प्रेजेंट है तो एंटीजन और एंटीबॉडी की रिएक्शन क्या होती है, स्ट्रांग होती है। वो ऐसे जब आप सैंपल धुलते हो तो इसका मतलब है वो बाहर नहीं निकलते, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब एंटीजन एंटीबॉडी की क्या हो गई है, रिएक्शन होगी। इसी के साथ एक एंजाइम यहाँ पर लिंक्ड है। अब हम डाल देते हैं एक क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट, ठीक है। अब हम क्या डालेंगे, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डालेंगे। ये कि क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट क्या होगा बच्चे, ये क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट यहाँ पे हम डालेंगे। और ये जो आपको पता है ये क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट हमने क्यों डाला है, क्योंकि जो एंजाइम है, ये जो एंजाइम है एल्कलाइन फॉस्फेटेज, ये एल्कलाइन फॉस्फेटेज ये जो एंजाइम है इस क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट के साथ रिएक्ट करके कलर देगा। क्या देगा, कलर देगा। अब जितना ज़्यादा डार्क इंटेंसिटी का कलर होगा तो इसका मतलब क्या है कि एंटीजन का अमाउंट उतना ज़्यादा है, इन्फेक्शन उतना ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। मेरी बात समझे? यानी कि सबसे पहले अगर मैं क्या बात करूं, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर स्टेप के बारे में लिखवाऊं, ठीक है, स्टेप के बारे में, तो सबसे पहले क्या होगा बच्चे, patient serum, patient serum put in well, जो पेशेंट का जो सीरम है वो वेल के अंदर डाला, ठीक है। सेकंड जो जो हमने क्या किया, second readymade antibodies linked with enzyme, readymade antibodies linked with, जो रेडीमेड जो एंटीबॉडीज है linked with enzyme pour into well, well के अंदर पोर हुई, ठीक है। अब वॉश किया हमने सैंपल, वॉश सैंपल, सैंपल को जब हमने वॉश किया, ठीक है, अगर ये नहीं जुड़े आपस में, जुड़ेंगे नहीं कब, जब एंटीजन नहीं होगा। अगर एंटीजन है, बाहर से हमने एंटीबॉडी डाल दी, यानी कि फिर क्या होगा, एंटीजन एंटीबॉडी की रिएक्शन होगी। अब फिर हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। फिर हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। अभी हमने क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट ऐड किया है तो इसका मतलब अगर इन्फेक्शन है तो हमें क्या मिलेगा, कलर प्रोड्यूस्ड, ठीक है, colour produced if antigen is present. अगर एंटीजन प्रेजेंट है तो इसका मतलब क्या है, एंटीजन प्रेजेंट है इसका मतलब क्या है, इन्फेक्शन है, ठीक है। और पेशेंट, और एंटीजन आया कहाँ से है, पेशेंट के पास आया है, तो इसका मतलब क्या है, रेडीमेड जो डायरेक्ट एलाइजा है, डायरेक्ट एलाइजा के अंदर हमने क्या किया, एक बार फिर से सुनो, बहुत आसान से प्रोसेस है, ठीक है। एक प्लेट होती है जिसके ऊपर वेल्स बने हैं, ठीक है, जैसे आपने देखा था जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक के अंदर, वहाँ पर भी तो वेल्स बने थे ना। तो यहाँ पर क्या किया है बच्चे, यहाँ प्रिंसिपल एक ही है, ऐसा ही हम करते हैं, ठीक है, सिर्फ <clears throat> यहाँ पर सिर्फ हम सिंगल चेक करते हैं, बाकी जो दोनों बच गई इनडायरेक्ट एलाइजा और सैंडविच एलाइजा के अंदर, वहाँ पर हम दो बार चेक कर लेते हैं, यानी कि वो बहुत अच्छे से दो बार चेक कोई चेक करेंगे तो यानी कि कंफर्मेशन हो जाती है, है ना। तो देखो <coughs> पहले हमने क्या किया, पेशेंट का सीरम लिया, ठीक है, उसको वेल के अंदर डाल दिया, एंटीजन एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है, मार्केट के अंदर रेडीमेड एंटीबॉडीज आती हैं, ठीक है, और ये एंजाइम है, ये रेड कलर का जो मैंने यहाँ पे बनाया है बच्चे, ये है एल्कलाइन फॉस्फेटेज, ठीक है, ये जो रेड कलर का जो एंजाइम है इसको हम बोलते हैं एल्कलाइन फॉस्फेटेज, ठीक है। और ये पहली जो एंटीबॉडी डाल रही है इसके लिए हम इसको प्राइमरी एंटीबॉडी भी बोलते हैं, क्योंकि आगे आप देखोगे कि किसी के अंदर हम दो एंटीबॉडीज भी डालेंगे, ठीक है। तो यानी कि सीरम डाला, सीरम के पास एंटीजन है, एंटीजन एब्जॉर्ब हो गया, उसके बाद हम क्या डालेंगे, रेडीमेड एंटीबॉडीज जो कि लिंक्ड हैं किसके साथ, एक एंजाइम के साथ। फिर सैंपल को वॉश कर देंगे, अगर इन्फेक्शन नहीं हुआ है तो इसका मतलब है एंटीजन नहीं होगा, एंटीजन और एंटीबॉडी की रिएक्शन नहीं होगी और सैंपल पूरा का पूरा धुल जाएगा, ठीक है। अगर फिर हम क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डालेंगे तो इसका मतलब क्या है, अगर यहाँ पर सैंपल में अल्कलाइन ये है ही नहीं, यानी कि सैंपल धुल गया है, सैंपल धुल गया तो इसका मतलब एंजाइम भी बाहर चला गया, तो यानी कि क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट के अंदर हमें कलर नहीं मिलेगा। अगर इन जस्ट सपोज अगर इन्फेक्शन है तो एंटीजन एंटीबॉडी की रिएक्शन होगी, ठीक है, और अगर एंटीजन एंटीबॉडी की रिएक्शन होगी तो आप वॉश करोगे सैंपल को तो ये दोनों बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बना के बैठे हुए हैं, ये अब नहीं जाएंगे, धुलेंगे नहीं। अब इसी के साथ क्या है, एक एंजाइम लिंक्ड है। अब ये एंजाइम अगर आप क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डालते हो तो क्या देगा, कलर देगा, और जितना ज़्यादा कलर होगा, जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी होगी, उसका मतलब उतना ज़्यादा इन्फेक्शन है, ठीक है। तो ये है आपकी डायरेक्ट एलाइजा। ये क्या है, डायरेक्ट एलाइजा। अब हम बात करते हैं किसकी, सेकंड टाइप की। और सेकंड टाइप क्या है बच्चे, इसको हम बोलेंगे इनडायरेक्ट एलाइजा, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट एलाइजा। इनडायरेक्ट एलाइजा के अंदर क्या करते हैं बच्चे, जैसे कि जैसे मैंने ये क्या बना दिया, एक वेल बना दिया, ठीक है। अब यहाँ से हम एंटीजन ले आए और एंटीजन को एब्जॉर्ब करा दिया किसके ऊपर, वेल के ऊपर, ठीक है। ये हमने क्या करा दिया, एंटीजन को एब्जॉर्ब करा दिया इन वेल। यहाँ पे मैं स्टेप लिख देती हूँ, antigen Adsorb on well. Well के ऊपर क्या किया बच्चे, एंटीजन को एड्सॉर्ब करा दिया। अब एंटीजन को एड्सॉर्ब करा दिया, अब हम इसके अंदर सीरम डालेंगे तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर एंटीबॉडीज होंगी, ठीक है, यहाँ पर क्या होंगे बच्चे, एंटीबॉडीज होंगी, और ये क्या कर लेंगी फिर, एंटीजन के साथ एंटीजन कॉम्प्लेक्स बना लेंगी, ठीक है, ये यानी कि ये एंटीबॉडीज है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर वही हमने सीरम लिया और अब की बार हम क्या डाल रहे हैं बच्चे, एंटीजन के बजाय हम यहाँ पे क्या डाल देंगे, एंटीबॉडीज डालेंगे। क्या डालेंगे हम, एंटीबॉडीज। और ये पहली जो एंटीबॉडीज डालेंगे इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, प्राइमरी एंटीबॉडी। इसको हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी एंटीबॉडी, ठीक है। तो यहाँ पर डबल चेक होता है। डबल चेक किस तरीके से होता है, मेरी बात ध्यान से सुनना। ये है antigen adsorb on well, adsorb on well. यहाँ पर जो एंटीजन है वो कहाँ पर एड्सॉर्ब हुआ, ये वेल के ऊपर एड्सॉर्ब हुआ, ठीक है। यानी कि यहाँ पे सबसे पहले हमने एंटीजन बाहर से लाए, एंटीजन को एड्सॉर्ब करा दिया, एंटीजन को एड्सॉर्ब करा दिया, पेशेंट का सीरम है ये, पेशेंट के सीरम से हमने क्या डाल दिया, एंटीबॉडी हमने डाल दी। पहले एंटीबॉडी डालेंगे तो इसका मतलब क्या है, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, ठीक है। तो जो सेकंड जो स्टेप है, प्राइमरी सेकंड स्टेप क्या होगा, एंटीबॉडी। और ये जो एंटीबॉडी होगी बच्चे, ये कौन सी होगी, प्राइमरी एंटीबॉडी। ये कौन सी होगी, primary antibody put in well. Primary जो एंटीबॉडी है वेल के अंदर डाल दी। अब एक बार हम यहाँ पे वॉश कर लेंगे, वॉश दिस सैंपल। यहाँ पर अगर वॉश कर लेंगे इसका मतलब क्या है, एंटीजन तो है, अगर एंटीबॉडी है ही नहीं, अब एंटीबॉडी कहाँ से आएगी सीरम के पास? अरे भैया जब इन्फेक्शन होगा तो बॉडी हमारी उसके खिलाफ एंटीबॉडी भी तो बनाएगी ना। अगर एंटीबॉडी है ही नहीं इसका मतलब क्या है, इन्फेक्शन हुआ ही नहीं है, इसका मतलब क्या है, पैथोजन बॉडी के अंदर है ही नहीं। अगर यहाँ पर हमने वॉश कर दिया सैंपल तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर इन दोनों ने कॉम्प्लेक्स बनाया ही नहीं है, ठीक है। अब दूसरे स्टेप के अंदर क्या होगा कि यहाँ पर हम एक और चीज डाल देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम एक सेकेंडरी एंटीबॉडी डालेंगे। अब एक तो यहाँ पर हो गया। अब ये जो सेकेंडरी जो एंटीबॉडी है बच्चे, इसकी खास बात क्या है, ये एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स को ही पहचानेगी, ठीक है। यानी कि ये जो बॉडी, ये जो हमने येलो कलर से डाला है इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी एंटीबॉडी। इसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी एंटीबॉडी। और ये है लिंक्ड विद एंजाइम, वो सेम एंजाइम के साथ, यानी कि एल्कलाइन फॉस्फेटेज एंजाइम के साथ ये लिंक्ड है, ठीक है। अब ये वॉश करेंगे सैंपल को, फिर क्या करेंगे, secondary antibody linked with enzyme, secondary antibody linked With enzyme added in well, ये वेल के अंदर हम डाल देंगे, ठीक है। अब इसकी खास बात क्या है, ये जो कॉम, ये किसको रिकॉग्नाइज करेगा, it will only recognise, only recognise, ये किसको रिकॉग्नाइज करेगा, only recognise antigen antibody complex, ठीक है। जो प्राइमरी एंटीबॉडी ने एंटीजन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाया था उसी को ही रिकॉग्नाइज करेगा, रिकॉग्नाइज एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये सिर्फ एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स को ही रिकॉग्नाइज करेगा। फिर से हम क्या कर देंगे, वॉश कर देंगे सैंपल को। फिर से हम क्या कर देंगे, वॉश द सैंपल। अगर हम सैंपल को वॉश कर देंगे इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ये भी धुल जाएगी secondary antibody that is linked with enzyme. क्यों? क्योंकि अगर एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बना ही नहीं है। अब ये क्यों नहीं बना है, क्योंकि यहाँ पे एंटीबॉडी क्या पता पहले टाइम के अंदर जो ये हमने डाली वो एंटीबॉडी ना हो। अगर एंटीबॉडी ना नहीं है तो इसका मतलब क्या है, ये कॉम्प्लेक्स नहीं बना। ये कॉम्प्लेक्स नहीं बना तो इसका मतलब क्या है, सेकेंडरी एंटीबॉडी, अ, इसको रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पाई, इसके साथ बॉन्ड ही नहीं बना पाई, ठीक है। <coughs> वॉश करेंगे, ठीक है, वॉश करेंगे और फिर हमने क्या डाल दिया, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। फिर हमने क्या डाल दिया, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट, ठीक है। अब हमने क्या डाल दिया बच्चे, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं addition of chromogenic substrate, addition of chromogenic substrate. ये जो क्रोमोजेनिक जो सबस्ट्रेट है ये क्या कर दिया बच्चे, डाल दिया, ठीक है। क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट के डालने के बाद अगर कलर आया है, ठीक है, अगर कलर प्रोड्यूस, अगर कलर आया है तो इसका मतलब क्या है बच्चे, इन्फेक्शन पॉजिटिव, मतलब इन्फेक्शन है। मेरी बात समझ में आई? तो यहाँ पर ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एलाइजा के अंदर क्या डिफरेंस है, <coughs> ये डिफरेंस क्या है बच्चे, यहाँ पर जो इनडायरेक्ट जो एलाइजा है ना, यहाँ पर हमने दो बार चेक कर लिया, एक बार पहले वॉश कर लिया, ठीक है, फिर हम कंफर्म कर लिया, फिर से वॉश कर लिया, तो यहाँ पे हम दो बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, <coughs> दो बार यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। मेरी बात समझ में आई? तो ये था पूरी की पूरी आपकी कहानी इनडायरेक्ट एलाइजा के बारे में। जल्दी से इसको नोट डाउन कीजिए। इनडायरेक्ट एलाइजा करने के बाद हम लास्ट टाइप करेंगे and that is sandwich ELISA. उसके अंदर भी सेम है कहानी, कुछ अलग डिफरेंस नहीं है। एक बार आप ये कीजिए, ठीक है। <coughs> अब हम बात करेंगे किसकी, ठीक है, अब हम बात करेंगे किसकी बच्चे, सैंडविच एलाइजा की। ठीक है, लास्ट जो थर्ड टाइप है सैंडविच एलाइजा। सैंडविच एलाइजा की हम एक बार यहाँ पे बात कर लेते हैं। ठीक है, देखो बेशक से आपके एलाइजा सिलेबस में नहीं है, लेकिन हाँ एलाइजा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और डायरेक्ट एक क्वेश्चन आ जाता है कि एलाइजा किसके ऊपर बेस्ड है, तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन। ठीक है, एक डायरेक्ट एलाइजा भी मैं ख़त्म कर सकती थी, लेकिन अगर आप पढ़ रहे हो तो कम से कम अगर 10 मिनट का और लेक्चर देखोगे एटलीस्ट आपकी एलाइजा तो बहुत अच्छे से हो जाएगी, है ना। देखो अब सैंडविच एलाइजा के अंदर क्या होगा बच्चे, जस्ट सपोज ये मैंने एक वेल लिया, ठीक है, सैंडविच एलाइजा के अंदर क्या होगा, ये मैंने क्या लिया, एक वेल लिया। ठीक है, अब यहाँ पर प्राइमरी एंटीबॉडी को एड्जॉर्ब कराया है। ठीक है, इस यहाँ पर किसको एड्जॉर्ब कराया है, प्राइमरी एंटीबॉडी। ये बच्चे रेडीमेड मिलती हैं। ठीक है, तो पहला स्टेप क्या होगा बच्चे, यहाँ पे प्राइमरी एंटीबॉडी, प्राइमरी प्राइमरी इसलिए बोला कि पहली बार यही डाल रहे, primary antibody get adsorb on well. Primary antibody कहाँ पर एब्जॉर्ब करा दी, वेल के ऊपर एब्जॉर्ब करा दी। ठीक है, फिर ये जो पेशेंट का हमने सीरम लिया है, ठीक है, और ये जो पेशेंट का जो सीरम है इससे हमने क्या लिया है, एंटीजन। ठीक है, सेकंड जो स्टेप है वो क्या होगा, पेशेंट सीरम, और पेशेंट सीरम से हमने क्या लिया, एंटीजन। पेशेंट सीरम से हमने क्या लिया है, एंटीजन। अब ये जो एंटीजन हम यहाँ से लेंगे बच्चे, ये एंटीजन इस इसके साथ क्या बना लेगा बच्चे, यहाँ पर एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बना लेगा। ठीक है, यहाँ पर क्या बना लेगा बच्चे, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स। अब ये एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बन गया है, अब इसको हम वॉश कर लेंगे, वॉश द सैंपल। अगर ये रिएक्शन नहीं हुई तो इसका मतलब सारी की सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, धुल जाएंगी। अगर प्रेजेंट है एंटीजन तो इसका मतलब क्या, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बन गया। फिर जो फिफ्थ स्टेप के अंदर क्या होगा, हम सेकेंडरी एंटीबॉडी डालेंगे। ठीक है, ये होगी बच्चे सेकेंडरी एंटीबॉडी, और ये जो सेकेंडरी एंटीबॉडी है इसके साथ हमने क्या अटैच करवाया हुआ है, सेम एंजाइम अटैच कराया हुआ है। ठीक है, ये होगी सेकेंडरी एंटीबॉडी। ठीक है, तो सेकंड जो स्टेप है, फिफ्थ जो स्टेप है, secondary antibody linked with, secondary antibody linked with enzyme added into well.
ये हमने किसके अंदर डाल दिया, वेल के अंदर डाल दिया, ठीक है। अब फिर से हम क्या कर लेते हैं, एक बार इसको वॉश कर लेते हैं। अगर ये कॉम्प्लेक्स नहीं बना है तो ये रिमूव हो जाएगा। फिर हम क्या डालेंगे, ऐड क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। क्या हम डालेंगे इसके अंदर, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट हम इसके अंदर डाल देंगे और क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट अगर डाल देंगे, अगर कलर आया है तो इसका मतलब पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि <coughs> एल्कलाइन फॉस्फेटेज एंजाइम ने कलर दिया है in the presence of, in the presence of chromogenic substrate. तो ये क्या हो गया बच्चे, यहाँ पर मैंने डाल दिया, ये है क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट, ये है क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट, ये है सेकेंडरी एंटीबॉडी और ये है प्राइमरी एंटीबॉडी और ये पिंक कलर का मैंने दिखाया है एंटीजन, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पर भी हमने क्या कर लिया, दो बार चेक कर लिया। इसको सैंडविच क्यों बोलते हैं बच्चे, दो जो एंटीजन है, देखो सैंडविच का मतलब क्या है, यहाँ पर भी एक ब्रेड, यहाँ पर भी एक ब्रेड और बीच में क्या है, ढेर सारी वेजिटेबल्स है ना, टेस्टी टेस्टी यमी यमी। यहाँ पर भी क्या है, एक साइड, एक एंटीबॉडी है, दूसरी एंटीबॉडी और बीच में क्या हो गया है, एंटीजन, यानी कि एंडविच जो एंटीजन है वो क्या है, वो सैंडविच की तरह अंदर दोनों एंटीबॉडी के बीच में बंद है, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, सैंडविच एलाइजा। तो ठीक है, और ये जो एलाइजा है ये पूरा का पूरा प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया है। अगर यहाँ पर कलर नहीं आएगा तो इसका मतलब क्या है, इन्फेक्शन नहीं हुआ है। अगर कलर आ गया तो इसका मतलब क्या है, इन्फेक्शन हो गया है, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी कहानी थी आपकी एलाइजा की। और अब हम देख लेते हैं किसके बारे में, अब हम देख लेते हैं बच्चे किसके बारे में, एनसीईआरटी आपकी क्या कहती है, ठीक है। चलो, <coughs> you know that the effective treatment of disease, early diagnosis and understanding its pathophysiology is very very important. कोई भी जो डिजीज है, ठीक है, अर्ली डायग्नोसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डिजीज की। Using conventional method of diagnosis, मतलब पहले जो हम डायग्नोसिस करते थे सीरम एंड यूरिन एनालिसिस हो गया, अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल नहीं था। Recombinant DNA technology, polymerase chain reaction, enzyme linked immunosorbent assay are some of the technique that serve as the purpose of early diagnosis. ठीक है, presence of pathogen bacteria or virus is normally suspected only when the pathogen has produced a disease symptom. By this, the concentration of pathogen is already very high in the body. However, when a low concentration of bacteria or virus at a time when the symptoms of the disease are not yet visible can be detected by the amplification of the nucleic acid by PCR. तो PCR का यहाँ पे फंक्शन बताया है, Polymerase chain reaction का मतलब क्या है कि पहले तो हम ये चेक करते हैं कि सिम्टम्स आ गया है, सिम्टम्स आने के बाद हम चेक करते हैं, तब तक तो नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो अब क्या करते हैं, पीसीआर के अंदर जो भी पैथोजन हमें लगता है कि ये सस्पेक्टेड है और उसका हम न्यूक्लिक जो मटेरियल है, न्यूक्लिक जो भी न्यूक्लिक एसिड है, जेनेटिक मटेरियल है, उसको हम एम्पलीफाई करा लेते हैं यूजिंग पीसीआर, ठीक है। Can you explain how PCR can detect very low amount of DNA? और आप बता ही सकते हो क्योंकि ये मैंने आपको बताया हुआ है। PCR is now routinely used to detect HIV in suspected AIDS patient. It is being used to detect mutation. यहाँ पे एप्लीकेशन है म्यूटेशन इन जीन, कोई भी जीन हो गई है, जो भी कैंसर पेशेंट है उनके अंदर कोई जीन म्यूटेशन हो गया है, उसको चेक करने के लिए, ठीक है। और बहुत ज़्यादा जेनेटिक डिसऑर्डर वगैरह है उनके अंदर भी ये चीज़, आ, कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर है उसको पता लगाने के लिए ये चीज़ की जाती है, ठीक है। Next, a single stranded DNA और आरएनए अगर टैग कर दिया है रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल से, जिसको हम प्रोब कहते हैं, it is allowed to hybridize to its complementary DNA in a clone of cells which is followed by detection using autoradiography. ये मैंने आपको समझा दिया है कि किस तरीके से हम ऑटोरेडियोग्राफी का हम यूज करते हैं। The clone having the mutated gene will hence not appear on the photographic film. The clone having the mutated gene वो अपीयर नहीं होगा फोटोग्राफिक फिल्म के अंदर because the probe will not have complementary with the mutated gene. यानी कि अगर कोई म्यूटेशन हो गई है तो इसका मतलब क्या है, वो हाइब्रिडाइज नहीं करेगा। अगर हाइब्रिडाइज नहीं करेगा तो इसका मतलब अपीयर वहां पर नहीं होगा। एलाइजा किसके ऊपर बेस्ड है, यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन के ऊपर ये बेस्ड है। Infection by pathogen can be detected by the presence of antigens, protein, glycoprotein और by detecting the antibodies synthesized against pathogen. और ये हमने पूरा डिटेल में कर लिया है। तो लास्ट क्लास के अंदर आपको याद है, अगर आपने पढ़ाई की है तो आपको पता होगा कि हमने जीन थेरेपी और जो ह्यूमन इंसुलिन से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं किए थे। तो आज की क्लास के अंदर हम दोनों से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। And here is the first question, यहाँ पर जाता है आपका पहला क्वेश्चन, ठीक है, बताओ। तो पहला क्वेश्चन क्या है, the first company to synthesize and market recombinant Humulin in 1983। Company का नाम बताना है, सन फार्मा, टॉरेंट, इलाई लिली या फिर एबेटॉट, एबेटॉट या फिर लेबोरेटरीज, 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 ठीक है, यहाँ से पढ़ने में नहीं आ रहा था, लेबोरेटरीज, ठीक है। तो बताओ, the first company to synthesize, सबसे पहले किस कंपनी ने सिंथेसाइज किया, किसने सिंथेसाइज किया, इलाई लिली ने। नंबर याद रखना, ईयर याद रखना, दैट इज 1983, ठीक है। Now the next question, how many recombinant recombinant therapeutics are being marketed currently in India? India के अंदर अगर मैं बात करूं थर्टी, थर्टी तो मतलब ऑल ओवर ग्लोबली।
डिस्कवर किए जा चुके हैं और जिसके अंदर जो ट्वेल्व ट्वेल्व जो हैं ड्रग जेनेटिकली इंजीनियर्ड थेरापेटिक्स ये मार्केट के अंदर इंडिया के इंडिया के मार्केट के अंदर ये अवेलेबल है। Human production, Humulin production through microbial factories does not include the incorporation of the gene for A, B, C या फिर A and B. Humulin की जब हम प्रोडक्शन करते हैं, आपको पता है कि जो प्री मैच्योर इंसुलिन है उसके अंदर ए बी सी जीन होता है, A B C polypeptide chain होती है, लेकिन अगर मैं मैच्योर इंसुलिन की बात करूँ तो मैच्योर इंसुलिन के अंदर सी पॉलीपेप्टाइड चेन नहीं होती है और यही सबसे बड़ा टास्क होता है कि मैच्योर इंसुलिन को असेंबल करना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो Humulin production through microbial factories does not include the incorporation of the gene for C peptide, क्योंकि ए और बी तो होती है, सी पेप्टाइड की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, ये तो यार एक तो होमवर्क कर लो, ठीक है, एक तो होमवर्क आप कर ही लो, ये आपका होमवर्क है, होमवर्क क्वेश्चन मैं पढ़ देती हूँ। Which step proved to be the main challenging obstacle in the production of human insulin by genetic engineering? Splitting of A and B polypeptide chain, addition of C peptide to proinsulin, getting insulin <coughs> assembled into the mature form, removal of the C peptide from the active insulin. और ये आपका क्या है, होमवर्क है, ठीक है। Next, the first clinical gene therapy was given, पहले सबसे पहले फोर ईयर ओल्ड गर्ल, ठीक है, ईयर क्या था, 1990, ठीक है, और किसको, किस चीज़ की डेफिशिएंसी थी, एडिनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी, ठीक है। और ये जो एंजाइम है ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल था, इम्यून सिस्टम के लिए, जो कि एक टॉक्सिक कंपाउंड बनता था हमारी बॉडी के अंदर, उसको रिमूव करता था। टॉक्सिक कंपाउंड को अगर रिमूव करता था तो इसका मतलब क्या था, तभी बी और टी लिम्फोसाइट बन पाती थी और जो कि हमें सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी और ह्यूमरल इम्यूनिटी देती थी, ठीक है। Next question, an example of gene therapy. Gene therapy का एग्जाम्पल क्या है, ठीक है, production of injectable hepatitis. Gene therapy का मतलब क्या है कि कोई भी अनहेल्दी जीन है, नॉन फंक्शनल जीन है, उसको रिमूव कर देना है with the healthy functional gene, ठीक है। Production of injectable hepatitis B vaccine, ये भी नहीं होगा, ठीक है। Production of vaccine in food crops like potatoes which can be eaten, ये भी नहीं होगा। Introduction of gene for adenosine deaminase in person who is suffering from severe combined immunodeficiency, यही आपका एग्जाम्पल था, ठीक है। Production of test tube baby, ये भी।
<coughs> जीन थेरेपी का एग्जाम्पल नहीं है। तो जीन थेरेपी का एग्जाम्पल क्या होगा आपका? Option number C is the correct answer. Human insulin is being commercially produced from a transgenic species. ठीक है, इलाई लिली कंपनी ने कौन सा यूज किया था? सेल, ई कोलाई। ठीक है, क्या यूज किया था? ई कोलाई। तो करेक्ट आंसर हो गया आपका A. The two polypeptide of human insulin, तो दो चेन होती है पॉलीपेप्टाइड, ठीक है, वो दोनों किससे ज्वाइन रहती है बच्चे? ये ज्वाइन रहती है आपकी डाइसल्फाइड ब्रिज से, ठीक है, डाइसल्फाइड बॉन्ड से, ठीक है। Now the next question is which kind of therapy was given in 1992 a <coughs> 4 year old girl with adenosine deaminase deficiency. Gene therapy दी गई थी, ठीक है, यानी कि जो जीन, जो जीन, अ, डिलीशन हो गया था एडीए जीन का, जिसकी वजह से एडीए एंजाइम नहीं बना था, ठीक है, और उसकी मदद, अ, उसकी हमने मदद की थी, अ, एंडरसन डॉक्टर जी ने उनकी मदद की थी, जिनको फादर ऑफ जीन थेरेपी भी बोलते हैं। न्यूयॉर्क के अंदर ये पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट किया गया, ठीक है, ने-, national institute of health New York के अंदर, और जो टेक्निक थी उसको हमने क्या बोला था? जीन थेरेपी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a permanent cure of ADA deficiency could be. Permanent पूछा है, वैसे तो एंजाइम रिप्लेसमेंट भी है, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन भी है, ठीक है, लेकिन ये परमानेंट क्योर नहीं है। जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट भी देते थे, वो भी परमानेंट नहीं था, लेकिन ये सारी की सारी अगर एम्ब्रियोनिक स्टेज पे अगर दी जाती है, ट्रीटमेंट किया जाता है, जो जीन, जो बोन मैरो का जो कि रिस्पॉन्सिबल है एडीए सिंथेसिस के लिए, एडीए एंजाइम की सिंथेसिस के लिए, तो ये परमानेंट क्योर था। Enzyme replacement therapy, bone marrow transplantation नहीं था। Introduction of functional ADA complementary DNA into lymphocyte, introduction of gene isolated from the bone marrow cell, produce ADA into early embryonic stage. तो करेक्ट आंसर क्या था इसका? Option number D is the correct answer. हालाँकि ये भी परमानेंट नहीं था, क्यों? क्योंकि इनका लाइफ स्पैन लिमिटेड रहता है, ठीक है। तो वो जीन जो कि आइसोलेट किया बोन मैरो सेल का, बोन मैरो सेल से, जो कि प्रोड्यूस करता था एडीए को, और उसको हमने कहाँ पे दे दिया? अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? Option number D. Conventional method are not, conventional method serum analysis है बच्चे, यूरिन एनालिसिस है, अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C is the correct answer. Next है probes are molecules of. Probes, probes जरूरी नहीं है कि सिर्फ डीएनए का हो बच्चे, ये जो, अ, अ, प्रोटीन भी हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है, आरएनए भी हो सकता है, labelled with the radioactive molecule. तो the correct answer is D.
<coughs> For the first time synthesis of two DNA sequences of insulin was carried out by Eli Lilly in year बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया था 1983 के अंदर इलाई लिली ने ह्यूमुलिन को बनाया था और 1990 के अंदर जीन थेरेपी दी गई थी, ठीक है। दोनों ईयर आप याद रखना बहुत अच्छे से। Next question, according to NCERT data, ठीक है, कितने therapeutics recombinant have been approved for human use and how many are marketed in India? तो 30 अप्रूव हो चुके हैं, 12 उनमें से मार्केट हो चुके हैं इंडिया के अंदर होते हैं, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है, a molecular diagnosis technique based on antigen antibody reaction, ये तो बहुत आसान है, एलाइजा, ठीक है। और आप मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स के अंदर एलाइजा की फुल फॉर्म, एलाइजा की क्या फुल फॉर्म है, आप ये मुझे बताओगे, ठीक है। तो ये था आपका लेक्चर, ये पूरा का पूरा लेक्चर हमने पढ़ा है और अब आपका इस चैप्टर का सिर्फ लास्ट लेक्चर बचा है जिसके अंदर हम ट्रांसजेनिक एनिमल्स करेंगे और हम एथिकल इश्यूज करेंगे रिलेटेड विद biotechnology, ठीक है। और ये हम चैप्टर खत्म करेंगे, बस लास्ट लेक्चर बचा है, फिर हम अपना लास्ट चैप्टर, लास्ट लेक्चर हम करेंगे और लास्ट चैप्टर बचा हुआ है एवोल्यूशन, ह्यूमन एवोल्यूशन हम करेंगे शुरू, ठीक है, बहुत जल्द। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और कोल्ड फीवर से बच के रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you so much, take care.